सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और एंड्रॉयड मोबाइल में आप जो है messenger यूज़ करते हैं, messenger के अंदर जब आप अपने एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट के अंदर स्विच करने का ट्राई करते हैं तो आप नहीं कर पाते हैं। आपके जो है फेसबुक पर एक से ज़्यादा अकाउंट हैं और messenger के अंदर जब आप उन अकाउंट्स को स्विच करने का ट्राई करते हैं तो उन अकाउंट्स के अंदर आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, आप स्विच नहीं कर पाते हैं अपने messenger के अंदर। तो ऐसे में आपको क्या करना है आज के वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं, जिससे आप अपने अकाउंट्स को messenger के अंदर जो है ईजिली स्विच कर पाएंगे एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट पर। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना होगा अकाउंट स्विच करने के लिए और हमें प्रॉब्लम क्यों आती है। इसके लिए आपको यहाँ पर तीन सॉल्यूशंस बताऊंगा, उनको अप्लाई करेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर आना है, यहाँ पर messenger को सर्च करना होगा। अपने messenger को सर्च करिएगा, then messenger को सर्च करने के बाद यहाँ से उसको अपडेट कर लीजिएगा। देख सकते हैं यहाँ पर मुझे कोई अपडेट नहीं आया हुआ है क्योंकि मैंने अपडेट करके पहले ही रखा हुआ है अपना messenger. मेरा messenger अप टू डेट है। तो हो सकता है आपने अपने messenger को अपडेट करके ना रखा हो तो आपको टेक्निकल इशू होने की वजह से ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही हो। तो सबसे पहले तो messenger को अपडेट कर लें। जैसे ही आप messenger को अपडेट करेंगे यहाँ से आपको बैक आ जाना होगा। बैक आने के बाद गाइज आप डायरेक्टली चलेंगे हम सेटिंग के अंदर। सेटिंग में आने के बाद आप स्क्रॉल करिए नीचे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐप्स। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर मैनेज ऐप्स पर आपको क्लिक करना है। सर्च बार में आपको फेसबुक लिखना है। अपना फेसबुक को सर्च करने के बाद इस पर क्लिक करिए। यहाँ से आपको ऊपर स्टोरेज देखने को मिल रहा है, स्टोरेज पर आपको एक बार क्लिक कर देना है और यहाँ से clear data, clear all data करना है। Then यहाँ से आना है बैक। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में messenger को सर्च करना है। messenger का भी आपको सेम काम करना होगा। यहाँ पर आपको स्टोरेज पर क्लिक करना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है और इसका यहाँ से क्लियर ऑल डेटा कर देना है। गाइस याद रखिए इसका क्लियर ऑल डेटा आपको करना पड़ेगा, क्लियर कैच से यहाँ पर काम नहीं बनेगा। देख सकते हैं मैंने इसका क्लियर ऑल डेटा कर दिया है गाइस। अब जैसे ही आप इसका क्लियर ऑल डेटा कर देंगे, यहाँ से आपको बैक आना है और अपने मोबाइल का पावर बटन दबाना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे ऑप्शंस रीबूट या फिर रीस्टार्ट, या फिर आपको यहाँ नहीं मिलेगा तो मोबाइल के अंदर आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग में, वो भी बता दूंगा। यहाँ पर आपको रिबूट का ऑप्शन मिलेगा या पावर ऑन ऑफ का, दोनों में से आप कुछ भी कर सकते हैं। पावर ऑन ऑफ करिए या रिबूट करिए, या फिर आप सेटिंग के अंदर आकर आप ऊपर सर्च बार में सर्च सर्च कर सकते हैं रीसेट। तो अपने मोबाइल को यहाँ से रिस्टार्ट कर लिए, सॉरी रिस्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, रिस्टार्ट कर सकते हैं। रीसेट भी आप कर सकते हैं बट उसकी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी रीसेट की, इसलिए आप जो है यहाँ पर अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लीजिए। यहाँ पर मोबाइल को ऑन ऑफ करेंगे तो भी आपका काम बन जाएगा। सो गाइस बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love you all.